हेलो बच्चो आप सब का आपके अपने चैनल पोविन मैत लेक्चर्स में एक बार फिर से स्वागत है तो पीरे विद्यारतियों आजगी इस क्लास में हम तक साच चेया और साथ गनित विश्य की व्रकबुक के कारे पत्रक 98 को हल करना सिखेंगे बच्चो कारे पत्रक एक से लेकर 97 तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से अल करा दिया है उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है या फिर बच्चो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं बच्चो आज की सकारे पत्रक में हम भाग की समझ को विक्सित कर पाना सिखेंगे कि भाग की प्रकिरिया कैसे की जाती है तो बच्चो चलिए क्लास सुरू करते हैं जैको बच्चो पहला प्रशन है भाग कीजिए क्या करना है बच्चो आपको भाग करना है बच्चो संक्य दी हुई है 826 इसमें भाग दिना है बारह का तो बच्चो सबसे पहले आप क्या करें इधर बारह का साइड में पाहडा लिख ले ठीक है बारह एक कम बारह बार दूनी 24 बार तिया 34 बार चोकड़तालीस बारह पंजे साथ बार सिंग बहत्तर बारह सत्य चोरासी बारह आटे 96 बारह नम 108 और 12 धाम 120 अब देखो बच्चो पहली संगया कितनी है 82 बच्चो क्या 12 के पाड़े में 82 आता है तो बच्चो नहीं आता लेकिन उससे कम आता है 72 कितनी बार बच्चो एक दो तीन चार पांच और छे बार तो बच्चो यहां पर लिख दिया 6 उपर भागफल मे और यहां पर कितना लिखेंगे बच्चो 72 बच्चो 82 में से 72 गया तो पीछे कितना बच्चा 10 ठीक है उपर से उतारा बच्चो 6 उपर से कितना उतारा 6 बच्चो संगया कितनी होगी 106 बच्चो 12 के पाड़े में 106 तो नहीं आता लेकिन कितना आता है 96 कितनी बार बच्चो आपका सेज़ पल, 68 क्या हो गया बच्चो, 68 हो गया आपका बाग फल, ठीक है, 68 हो गया, बाग फल, और बच्चो, 10 हो गया सेज़ पल, आगे बढ़ते हैं बच्चो, दूसरा है खो, यहाँ पर देखो बच्चो, 20 का भाग देना है 560 में, तो बच्चो 20 का पाड़ा इदर ल बोलने पर, तो चपन में से कितना गटाना है, 40, 6 में से 0 गया तो 6, 5 में से 4 गया तो 1, फिर बच्चो उपर से उतारा 0, 160, तो बच्चो 20 के पाड़े में 160, कब आता है बच्चो 8 बार बोलने पर आता है, 160, तो बच्चो 160 में से 160 गया, तो सेस्पल कितना बच गया, 0, और बाइस दूनी चुम्मालीस, बाइस तिया चासट, बाइस सो गठे आसी, बाइस पंजे, एक सो दस, एक सो चोवन, एक सो चेहतर, फिर एक सो अंठानवे, और बच्चो दूसो बीस, ठीके, अब देखो बच्चो, बाइस के पाड़े में अंठानवे आते हैं, क्या नहीं आते क्या आता है 88, कितनी बार चार बार बोलने पर, अंठानवे में से 88 गया तो कितना बच्चा 10, उपर से उतारा 0, कितना हो गया 100, बच्चो सो नहीं आता लेकिन कितना आता है 88, कितनी बार बोलने पर 4 बार, तो में से 88 गया तो कितना बच्चा सेस्पल बार हो, उपर से उता 127, 127, बच्चो 22 के पाड़े में 127 तो नहीं आता, कितना आता है 110, कितनी बार बोलने पर 5 बार, तो 127 में से 110 को गटाना है, तो बच्चो सेसफल कितना आ जाएगा 17, 17 सेसफल और भागपल कितना आ गया 445, आगे बढ़ते हैं बच्चो, भाग कीजिये, क्या करना है बच्चो 438 में भाग देना है 9 का और फिर गुणा के दुआरा अपने उत्तर की जाँच भी करनी है तो बच्चो 438 में किसका भाग देना है 9 का, बच्चो 9, 34, इतना 9, 34, बच्चो 43 में से 36 जाएगा, कितना बचेगा 7, उपर से उतारा 8, बच्चो 9, 78, 72 ठीके 98 72 तो बच्चों सेस्पल कितना बच गया 6 बागपल कितना आ गया 48 ठीके अब बच्चों में क्या करना है अब बच्चों में जांच के लिए 9 गुणा 48 करना है और 7 में कितना जोड़ना है 6 तो बच्चों जब हम 9 का 48 से गुणा करेंगे और 6 को जोड़ेंगे तो बच बच्चो जांच गुणा के द्वारा आपको जांच भी करनी है तो बच्चो क्या हो गया बाजक गुणा बागफल पलस सेशफल बाजक गुणा बागफल पलस सेशफल तो बच्चो नो क्या है नो है आपका भाजक क्या है बच्चो बाजक 48 क्या है बच्चो बागफल ये 438 क्या है भाज्य क्या है बच्चो भाज्य और 6 क्या है बच्चो 6 है आपका सेसफल क्या है सेसफल तो बच्चो सम्मंद क्या होता है सम्मंद होता है बच्चो बाजगता का नियम कहता है कि भाजग गोना भागफल बाजग गोना भागफल पलस सेसफल बाज़क गुणा बागफल पलस सेसफल बराबर क्या होता है बाज्य होता है बाज्य बराबर बाज़क गुणा बागफल पलस सेसफल इस तरह आपको जांच करनी है आगे बच्चो खो बच्चो 900 में किसका बागदेना है 10 का तो बच्चो बिल्कुल सरल है 0 से 0 क वच्चो हम जानच कैसे करेंगे बच्चो जानच करेंगे भाजक, बच्च कोन है भाग किसे का दे रहे थि दस का, भागफल कितना है 50, सेस्पल कितना है 10, तो वच्चो बज़ गतना आजएगा 900, जन्हें हमारा उत्ठर सही है, आगे बच्चो 3480 में भाग देना है 12 का, कितना हो जाएगा बच्चो, 129 108, कितना हो गया 0, ऊपर के दोको, एक 0 सेस बच रहा है, तो बच्चो यहाँ पर लगा देंगे हम 0, ठीक है, अब बच्चो जांच कैसे करेंगे, तो उच्चो जांच के लिए हम कर देंगे, वाज़क कितना है बारा वागवल कितना है दो सो नबे सेस्पल कितना है जीरो तो बच्चो ये किसके बराबर होगा 3480 के बराबर प्रात होगा आगे बच्चो गव है 678 में भाग देना है च्छे का बच्चो च्छे सो अठतर भाग देना है च्छे का बच्चो 6 एकम 6, 6 मैंसे 6 गया तो 0, उपर से उतारा 7, 6 एकम 6, 7 मैंसे 6 गया तो 1, उपर से उतारा 8, 6 तिया 18, 18 मैंसे 18 गया तो बच्चो कितना बच्चा? 0 बच्चा, अब बच्चो जांच कैसे करेंगे? तो बच्चो जांच के लिए हम करेंगे 6 गोना 113 पलस 0, तो कितना हो जाएगा बच्चो 678 घीक है आगे बढ़ते हैं बच्चो प्रशन संख्या 3 गुना कीजिये और भाग के द्वारा अपने उत्तर की जांच भी करिये तो बच्चो आपको क्या करना है गुना करना है इसका गुणा करना है बच्चो 21-16 तो बच्चो जब आप 21-16 से करोगे तो कितना आएगा 336 बच्चो गुणा करना हमने पहले भी सिखा है तो मैं बार-बार गुणा करके आपको नहीं बता रहा है आगे बच्चो 77-10 तो बच्चो क्या हो जाएगा पीछे 1-0 जूड तो 77 गोना 10, कितना हो जाएगा बच्चो, 770, ठीक है, अब बच्चो देखो, अगर आपको जांच करनी है, तो जांच कैसे कर सकते हो बच्चो, जैसे 336 आया, अब बच्चो 336 में, यदि आप 21 का भाग दोगे, किसका भाग दोगे, 21 का, तो भाग भल कितना आएगा, 16, और हम 10 का भाग देंगे, यदि 770 में हम 10 का भाग देंगे, तो भाग भल कितना आएगा, 17, और यदि 770 में हम 17 का भाग देंगे, तो भाग भल कितना आएगा, 10, ठीक है, इस तरह हमारी जांच हो जाएगी, आगे बच्चो 93 गुना 12, बच्चो 93 का गुना जब हम 12 से करते हैं, तो बच्चो कितना आता है 1116 अब 1116 में 1116 में जब आप 12 को भाग दोगे तो भाग फल कितना आएगा 93 और जब 93 को भाग दोगे तो भाग फल कितना आएगा 12 अभी मैं एक उधारन को चेक करके भी बताता हूँ आगे बच्छो देखो गह है 85 गुणा 5 रह तो बच्छो 85 का गुणा 15 से करना है पर कितना आएगा 1270 ठीके बच्छो जान्च कैसे करेंगे जब हम 1275 में किसका भाग देंगे 85 का भाग देंगे तो भागपल कितना आएगा 15 रहा और जब बच्चो हम 1275 में किसका भाग देंगे 15 रहा का तो भागपल कितना आएगा 85 देखो बच्चो जांच करके मैं बता देता हूँ यहाँ पर कितना है बच्चो 127 ठीके तो बच्चो 158 कितना होता है 120 127 में से 120 कितना बच्चा 7 उपर से उतारा 5 15 पंजे 75 देखो 75 में से 75 गया तो कितना आगया 0 यानि बच्चो जब हमने 1275 जो कि गुणन पल आया था उसमें हमने 15 का भाग दिया तो भागपल कितना आगया 85 बिलकुल सही बात है बच्चो बाजक गुणा भागपल 15 गुणा 85 किसके बराबर आ रहा है 1275 के बराबर आ रहा है और इस तरह हम क्या कर सकते हैं जांच भी कर सकते हैं तो इस तरह बच्चो हमने आपके तीसरे प्रशन को उच्चे से अल कर दिया है आगे बढ़ते हैं बच्चो प्रशन संक्या 4 यदि एक बरतन में 4,500 ml धही है, तो इससे 25 ml धारिता वाले कितने गिलास भरे जा सकते हैं, बच्चो हम क्या करेंगे, बच्चो 45-100 में किसका भाग देंगे, 25 का, इसका भाग देंगे, 25 का, तो बच्चो देखो 45-100 को में कैसे लिख सकता हूँ, 45-100, बच्चो 25, देखो 25-25, और 25- सो कितनी बार कटेगा, च्यार बार, बच्चो क्या होगा, 45 गुणा च्यार, तो बच्चो 45 का गुणा दो से करते हैं, तो 90, 90 का दूगुना कितना हो जाएगा, बच्चो, 180, यानि हम, 45-100 ml धही से, 25 ml गिलास वाले, कितने गिलास भर सकते हैं, 180 गिलास भर सकते हैं, ठीके, 45-100 ml धही से हम, 25 ml धारिता वाले, 180 गलास भर सकते हैं, तो बच्चो इस तरह आपने, आपके कारे पत्र कंठानवे के, सभी प्रश्णों के उत्र बहुत अच्छे से जान लिये हैं, उम्मित करता हूँ, सभी प्रश्णों के उत्र आपको उच्छे समझ में आये होंगे, त क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद, यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है, तो बच्चो लाइक, कमेंट, सेयर और सबस्क्राइब जरू करें, आज गले इतना ही, जे हिंद, जे भारत!